नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Biologyextra में। दोस्तों एक बार फिर मैं हाजिर हूं एक नए वीडियो को लेकर, और आज का हमारा वीडियो है Types of Ovules पर, बीजांड के प्रकार। दोस्तों इसके पहले आप लोगों ने फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के बारे में पढ़ चुके हैं, साथ ही आपने बीजांड की संरचना के बारे में भी पढ़ा हुआ है। आज हम देखेंगे कि बीजांड में पाए जाने वाली जो तीन संरचनाएं होती हैं, तीन संरचनाओं में माइक्रोपाइल, चेलाइजा और फनिकल, इन तीनों के आधार पर बीजांड कितने प्रकार के होते हैं और उन्हें किस आधार पर वर्गीकृत किया गया है, और साथ ही कौन-कौन से बीजांड किस किस प्रकार के प्लांट में पाए जाते हैं, उनके क्या एग्जाम्पल है, उन पर हम बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक। आज का हमारा टॉपिक है Types of Ovules या बीजांड के प्रकार। हमने आज का यह टॉपिक class twelfth biology के Unit -1st reproduction से लिया हुआ है, और यह Unit -1st reproduction के चैप्टर टू पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन sexual reproduction in flowering plant से लिया गया है। और टॉपिक क्या है भाई? टॉपिक है Types of Ovules. से कहा कि बीजांड में पाए जाने वाले फनिकल, माइक्रोपाइल तथा चेलाइजा के आधार पर ओव्यूल्स को मुख्य रूप से छह भागों में बांटा गया है। फर्स्ट है ऋजुवर्ती या Orthrotropous, अधोमुखी Anatropous, अनुप्रस्थावर्त या Hemianatropous, अनुप्रस्थ बीजांड Amphitropous, वक्रावर्त बीजांड Campylotropous और कुंडलित बीजांड अर्थात Circinotropous बीजांड। तो अब चलिए एक एक बीजांड को हम समझते हैं। हमारा सबसे पहला जो बीजांड है वो है ऋजुवर्ती या Orthrotropous. अगर हम Orthrotropous की मीनिंग की बात करें, आर्थो का मतलब होता है स्ट्रेट या सीधा, ट्रोपस का मतलब होता है धारण करना, अर्थात ऐसा बीजांड जिसमें पाए जाने वाले माइक्रोपाइल, चेलाइजा तथा फनिकल एक ही सीध में होते हैं, ऋजुवर्ती बीजांड कहलाता है या Orthrotropous बीजांड कहलाता है। इस प्रकार का जो बीजांड है जिम्नोस्पर्म की मुख्य रूप से विशेषता होती है। इसके अलावा यह काली मिर्च, पान आदि में भी पाया जाता है। दूसरे प्रकार के बीजांड की बात करें, Anatropous बीजांड या अधोमुखी बीजांड। ऐसा बीजांड जिसमें बीजांड में पाए जाने वाले फनिकल तथा माइक्रोपाइल एक दूसरे के समीप आ जाते हैं तथा चेलाइजा ऊपर की ओर चला जाता है, अधोमुखी या Anatropous बीजांड कहलाता है। इसका अर्थ भी देखिए आप, एना का मतलब होता है बैकवर्ड या उल्टा और ट्रॉपस का मतलब होता है धारण करना, अर्थात यह Anatropous बीजांड जो है वह ऋजुवर्ती या Orthrotropous बीजान के ठीक अपोजिट होता है। इस प्रकार का बीजान मुख्य रूप से एंजियोस्पर्मिक प्लांट की मुख्य विशेषता होता है, जैसे कि मटर, सेम आदि जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनमें इसी प्रकार का बीजान पाया जाता है। तीसरे प्रकार का बीजान की बात करें जिसे हम अनुप्रस्थावर्त बीजान या हेमी Anatropous कहते हैं। अगर इसके शाब्दिक अर्थ की बात करें तो हेमी का मतलब होता है आधा, एना का मतलब होता है बैकवर्ड और ट्रॉपस का मतलब होता है धारण करना। अर्थात ऐसा बीजान जो आधा उल्टा होता है, अर्थात ऐसा बीजान जिसमें पाए जाने वाले माइक्रोपाइल तथा फनिकल एक दूसरे से समकोण पर उपस्थित होते हैं, अनुप्रस्थावर्त बीजान कहलाता है। इस प्रकार का बीजान प्राइमुला, रेननकुलस आदि में पाया जाता है। चौथे प्रकार के बीजान की बात करें तो अनुप्रस्थ बीजान या Amphitropous Ovules की बात करें। एम्फी का मतलब होता है ऑन बोथ साइड और ट्रॉपस का मतलब होता है धारण करना। यह बीजान जो है अनुप्रस्थावर्त बीजान के समान ही होता है, केवल अंतर इतना होता है कि इसका भ्रूणकोश वक्रता के कारण जो है वो वक्र हो जाता है। अर्थात इस प्रकार का बीजान अधोमुखी बीजान के समान ही होता है, अंतर केवल इतना होता है कि इसमें बीजान के साथ साथ भ्रूणकोश में भी वक्रता आ जाती है, जिससे भ्रूणकोश किडनी के आकार का हो जाता है। इस प्रकार का बीजान एलिस्मा, ब्यूटोमस, लेमना, पोस्त, प्रिमरोज आदि में पाया जाता है। इसके बाद पांचवें प्रकार के बीजान की बात करें तो वक्रावर्त बीजान या Campylotropous बीजान, ऐसा बीजान जो घोड़े के नाल के आकार का होता है, वक्रावर्त बीजान कहलाता है। आप डायग्राम में भी आप देख रहे होंगे कि यह बीजान जो है ये कैसा हो गया है, वक्रावर्त हो गया है, घोड़े के नाल के आकार का हो गया है। तो इसके शाब्दिक अर्थ देखें, कैम्पाइलोस का मतलब होता है वक्रित या वक्र, मुड़ा हुआ, और ट्रॉपस का मतलब होता है धारण करना। तो इस प्रकार के बीजान में बीजान अपने वृंत पर घोड़े की नाल की आकृति में स्थित होता है। इससे बीजान वृंत तथा नाभि का पास पास आ जाते हैं। यहाँ पर ध्यान में क्या रखना है कि बीजान वृंत तथा नाभि का पास में पास पास आ जाते हैं। इस प्रकार का बीजान जो है वो सरसों, मूली, कैंडिप्ट, मिरापिलिस तथा चीनोपोडियम आदि में पाया जाता है। इसके बाद हम बात करते हैं अंतिम बीजान की, जिसे हम कुंडलित या Circinotropous बीजान कहते हैं। इसके शाब्दिक अर्थ की बात करें तो सरसिनो का मतलब होता है अराउंड या चारों ओर से, ट्रॉपस का मतलब होता है धारण करना।
अर्थात इस प्रकार का बीजांड प्रारंभ में Orthrotropous रहता है, वृद्धि के साथ साथ यह Anatropous हो जाता है, किंतु पूर्ण वृद्धि हो जाने पर यह अपने अक्ष पर घूम जाता है। अर्थात बीजांड वृंत लंबा होकर बीजांड को चारों ओर से घेर लेता है। यह बीजांड से केवल एक वृंत द्वारा जुड़ा हुआ होता है। इस प्रकार का बीजांड नागफनी, कैक्टेसी नागफनी में पाया जाता है। साथ ही कैक्टेसी तथा प्लम्बेजिनेसी कुल के सदस्यों में भी यह पाया जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आपने देखा विभिन्न प्रकार के बीजांड। उम्मीद करूंगा कि यह वीडियो आपको पसंद आएगा। यदि यह वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एवं शेयर करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।